आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारा क्वेश्चन कहता है, एक स्ट्रेच्ड वायर है हमारे पास, it is carrying a body जिसकी डेंसिटी कितनी है हमारी, sigma which is 8000 KG per metre cube, ठीक है। तो जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आई उसकी वो कितनी आई हमारी वायर की, इट इज़ 280 हर्ट्ज, ठीक है। अब हमने क्या किया, बॉडी को हमने डिप कर दिया completely in a vessel of water. तो हमें बताना है कि new frequency in fundamental nodes की या फंडामेंटल मोड ऑफ vibration की कितनी होगी। हमें क्या दे रखा है, डेंसिटी ऑफ वाटर जो है that is rho which is equal to thousand K G per metre cube, ठीक है। तो इससे हम क्या देखते हैं, हमारे पास दो सिचुएशंस है। एक है कि सपोज करो ये हमारे पास जहाँ से हमारी स्ट्रिंग वायर जो है वो लटकी हुई है, ठीक है, ये हमारी वायर है, ठीक है, उसके ऊपर हमारे पास एक कोई वो है बॉडी है, ठीक है। सपोज करो इस बॉडी का मास है m, ठीक है। और दूसरा केस क्या है, हमारे पास सेम के सेम वायर है, उसके ऊपर सेम बॉक्स है, ठीक है, सेम लेंथ की है, सब सेम है, ये बॉक्स ये उसका मास m है, बट ये हमारी एक वाटर बॉडी में है, ठीक है, कम्प्लीटली इमर्स्ड, ठीक है, यहाँ से हमारा नीचे पूरा वाटर है। तो इससे हम क्या देखते हैं, हमें बताना है कि फंडामेंटल मोड ऑफ vibration दोनों में क्या होगा। हमें क्या पता है, अगर हम बात करें fundamental no mode of vibration के बारे में, ठीक है, fundamental of mode of vibration के बारे में अगर हम बात करें तो वो क्या होता है, उसकी वैल्यू होती है हमारी, सपोज इट इज़ एफ, तो इसकी वैल्यू होती है it is one upon two times of L into V, ठीक है, एल है उसकी लेंथ वायर की, इंटू वी है उसमें वेलोसिटी। हमें क्या पता है, अगर हम वेलोसिटी की वैल्यू डालें तो हमारे पास क्या आएगा, one upon two times of L root of tension upon mass per unit length. इन दोनों केस में हमारा क्या चेंज हो रहा है, हमें पता है कि लेंथ चेंज नहीं हो रही दोनों की, है ना, हमारे को पता है कि न्यू चेंज नहीं हो रहा हमारा, पर हमारी टेंशन चेंज होगी, ठीक है, इस केस में। तो हम क्या बोल सकते हैं कि अगर हमारा एल और न्यू कांस्टेंट है तो हम इससे बोल सकते हैं कि जो एफ है that is proportional to tension. तो इससे हम क्या बोलेंगे कि F one upon F two, ठीक है, this will be equal to T one upon T two, है ना।
Sorry this is proportional to root तो ये हमारे पास रूट में आएगा, ठीक है? अब हम क्या करते हैं? हमें क्या पता है? हमारे को फ़र्स्ट केस में क्या है हमारी टेंशन? हमारे पास ऊपर की साइड एक टेंशन है, नीचे की साइड क्या है हमारे पास? इसका वेट जो है एम है ना? सिमिलरली अगर हम इसमें देखें इसका फ्री बॉडी डायग्राम एम का तो हमारे पास नीचे की डायरेक्शन में है एक एम ऊपर की साइड में हमारे पास टी इसको हम टी टू बोलते हैं, ये हमारा टी वन है, ठीक है? तो हमारे पास टी टू है। अब हमारे पास इन दोनों फोर्सेस को छोड़ के एक और फोर्स है ऊपर की डायरेक्शन में बायंट फोर्स है ना? क्योंकि वाटर के अंदर है। तो हमें क्या पता है, अगर हम फ़र्स्ट इक्वेशन यूज़ करें फ़र्स्ट वाले के, हम इसे बोल सकते हैं टी वन और एम जी बैलेंस करेंगे तो जो हमारा टी वन है that is equal to M G M की वैल्यू हम डाल सकते हैं? हम बोलते हैं it is density into volume तो डेंसिटी ऑफ़ दी बॉडी ठीक है which is sigma तो इट इज़ sigma we है उसकी वॉल्यूम इंटू जी ये है हमारा टी वन सिमिलरली अगर हम सेकंड वाले केस में देखें तो हम क्या देख सकते हैं कि इस केस में हमारे को क्या पता है कि जो टी टू है that is equal to M G minus F B है ना बाइंड फोर्स तो इससे हमारे पास क्या आएगा? टी टू हमारे पास आएगा एम जी हमारे को पता है वो है sigma we जी और बाइंड फोर्स क्या होता है? It is the mass of the water which is displayed displaced mass of water कितना डिस्प्लेस किया हमने? रो टाइम्स we रो है वाटर की डेंसिटी इंटू जी ठीक है? तो इससे वैल्यू क्या आएगी हमारी? It will be V G into sigma minus rho ठीक है? ये हमारा टी टू है। हमें क्या पता है कि अगर हमारा टी वन ये है, जब हमारा जो ब्लॉक है सिर्फ़ ऐसे ही हैंग हो रहा है, उस टाइम पे हमारी फ्रीक्वेंसी है F one which is two eighty hertz है ना? तो एफ़ वन जो है that is two eighty hertz हमें एफ़ टू निकालना है। तो अगर हम इसको रीअरेंज करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? हमारे पास आएगा जो F2 है that is equal to F one root of T two upon T one ठीक है, सारी वैल्यूज़ डालते हैं। एफ़ टू कितना आएगा हमारा? It will be equal to F one है हमारा two eighty root of T two कितना है हमारा? टी टू हमने निकाला ये V G into sigma minus P तो V G into sigma minus P ठीक है डिवाइडेड बाय हमारा टी वन कितना था? T one is given to be sigma V G ठीक है तो sigma we जी हम V G V G cancel कर सकते हैं, हमारे पास क्या आएगा? ये हमारा हर्ट्स में है तो हमारे पास आएगा F two is equal to two eighty into root of sigma minus rho ये रो है हमारा अपॉन sigma ठीक है? वैल्यूज़ डालते हैं हमें क्या पता है? हमें पता है कि जो हमारा sigma है that is equal to eight thousand तो एट थाउज़ेंड माइनस रो है हमारा थाउज़ेंड तो it is seven thousand upon eight thousand तीनों ज़ीरो कैंसिल हो जाएँगे तो हमारे पास बचा रूट सेवन बाई एट तो इससे हमारे पास जो एफ़ टू की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी? हमारे पास एफ़ टू आएगा 261.91 हर्ट्ज हम इसको बोल सकते हैं it is almost equal to 262 hertz है ना? तो हम अगर अपने ऑप्शंस देखेंगे तो हमारा जो ए ऑप्शन है that is giving the correct answer for this question thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।